नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, BA 2nd year में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं आधुनिक भारत के इतिहास पर, और इस सीरीज को दिवाली के कुछ दिनों बाद फिर से स्टार्ट कर रहा हूं मैं, चूंकि लास्ट के कुछ सेशन मात्र बचे हुए, मुश्किल से चार या पांच सेशन मात्र इसके और बचे हुए हैं, जिस इसके साथ ही हमारा ये पूरा सब्जेक्ट जो है पूरी तरह कंप्लीट हो जाएगा। कहने का अर्थ है कि लास्ट वाली यूनिट अभी लगभग पूरी कंप्लीटली बची हुई है, तो अब इस सेशन को पूरी तरह कंप्लीट कर कंटिन्यू करके और जल्दी से कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे। अच्छा, आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक होने जा रहा है खिलाफत आंदोलन। खिलाफत आंदोलन में हम क्या-क्या चर्चा करेंगे, तो खिलाफत आंदोलन क्या था इसको भली भांति समझेंगे, इसके बाद में ये इस आंदोलन की आवश्यकता क्यों पड़ी और इस आंदोलन को स्टार्ट कब किया गया था, प्रारंभ कब किया गया। आगे बढ़े उससे पहले जो भी नए छात्र हैं जो पहली बार इस प्लेटफॉर्म पर आए हैं, पहली बार हमारे सेशन को फॉलो कर रहे हैं, उनको बता दूं कि YouTube पर ही मेरे द्वारा कई ऐसे कोर्सेस हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट बिना कोई फीस लिए लॉन्च किए गए हैं इसी चैनल पर, जो कि आपको प्लेलिस्ट में आसानी से देखने को मिल जाएंगे। ये सारी लिस्ट है, ये सभी सब्जेक्ट है दोस्तों जो YouTube के अन्य कई अन्य प्लेटफॉर्म पर फ्री ऑफ कॉस्ट तो बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे, और वो भी डिटेल में। सभी लगभग सभी सब्जेक्ट जो है लगभग लगभग कंप्लीट हो चुके हैं। हर एक सब्जेक्ट में डिटेल क्लासेस, डिटेल लेक्चर है, पूरा विस्तार से जीरो से लेकर, है ना, शून्य से लेकर शिखर तक की पूरी कहानी का डिस्कस जो है प्रति लेक्चर में प्रति टॉपिक पर किया गया है, चाहे वो बीए फर्स्ट हो, सेकंड हो या थर्ड ईयर का हो। क्लियर। इन सब के अलावा यदि आप में से कोई भी छात्र किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करना चाहता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहता है, तो आपको यूट्यूब के अन्य हमारे ही द्वारा एक और प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है जिसका नाम है प्रज्ञान हिंदी। प्रज्ञान हिंदी नाम का एक यूट्यूब चैनल है, उसको जाकर यदि आप विजिट करते हैं तो आपको उससे संबंधित सभी सब्जेक्ट स्ट्रेटेजी वाइज, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्जेस नहीं है, लेक्चर नोट्स सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्राप्त हो जाएंगे। आइए बढ़ते हैं आगे। ये आपका सिलेबस है जिसके अकॉर्डिंग हमारी क्लासेस चल रही है, और इसके अकॉर्डिंग क्लासेस को लेते हुए अभी तक जो है हम आज फोर्थ यूनिट को पूरी तरह कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, फोर्थ यूनिट को पूरी तरह कंप्लीट कर लेंगे। कल से हम डिस्कस करेंगे यूनिट नंबर पांच में। यूनिट नंबर पांच के अंदर दोस्तों सात टॉपिक है जिसमें प्रयास करेंगे कि सात, पांच या सात लेक्चर के अंदर इनको कंप्लीट कर लिया जाए, क्योंकि मैक्सिमम टॉपिक आपके इस विषय पर हो चुके हैं, क्योंकि विषय भी छोटा मोटा नहीं था। आधुनिक भारत के इतिहास में मैक्सिमम को मैंने मिनिमाइज करने का प्रयास किया है, तब कहीं जाकर के आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, तब कहीं जाकर के इतने कम सेशनों में मैं आपको ये पूरा सब्जेक्ट दे पाया हूं।
इससे ज्यादा मिनिमाइज करते तो संभवतः ये सब्जेक्ट अपना महत्व खो देता। क्लियर है? इसके अलावा आज हम बात कर, जो है अब हम बात करेंगे टेबल ऑफ कंटेंट में, मतलब कि आज के इस पूरे लेक्चर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, क्या-क्या देखने वाले हैं। तो दोस्तों जैसा कि नाम है कि खिलाफत आंदोलन, आप सभी भलीभांति जानते हैं कि खिलाफत आंदोलन की शुरुआत का कहां से हुई थी, कब की गई थी, इसकी मोटी-मोटी जानकारी तो हमारे पास में है, लेकिन यदि हमें एग्जाम के दृष्टिकोण से पढ़ना है तो इसका छोटे से छोटे कंटेंट को भी हमें याद रखना अति आवश्यक होता है। और इसी प्रकार के प्रत्येक बारीकी पर हम चर्चा करते हुए इस टॉपिक को कवर करेंगे पांच बिंदुओं की सहायता से। सबसे पहले हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं कि खिलाफत कॉन्फ्रेंस का जो निर्माण हुआ था किनके द्वारा और कब किया गया था, उसके पीछे उद्देश्य क्या था। इसके बाद हम बात करेंगे खिलाफत आंदोलन के बारे में, अर्थात कि खिला देखिए नंबर एक में हम खिलाफत कॉन्फ्रेंस की बात कर रहे हैं, कॉन्फ्रेंस के बाद में खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की गई। उसके बाद में हम बात करने वाले हैं कि इस खिलाफत आंदोलन की मांगे क्या-क्या थी, क्या-क्या इन्होंने डिमांड रखी थी। इसके बाद इसके विभिन्न चरणों के बारे में बात करेंगे। खिलाफत आंदोलन को किन चरणों में एग्जीक्यूट किया गया था उस पर चर्चा करेंगे और अंतिम रूप से हम बात करेंगे महात्मा गांधी और खिलाफत आंदोलन के बारे में, अर्थात कि खिलाफत आंदोलन को लेकर के महात्मा गांधी का क्या दृष्टिकोण रहा। क्लियर है? तो इन पांच बिंदुओं के माध्यम से हम आज का टॉपिक पूरी तरह कवर करने वाले हैं। तो आइए बढ़ते हैं सेशन में और एक एक करके इनको डिकोड करने का प्रयास करते हैं ताकि आपका सेशन, आपका टॉपिक आपको बेहतर तरीके से समझ आ सके। सबसे पहले लेते हैं खिलाफत कॉन्फ्रेंस। खिलाफत आंदोलन के अंतर्गत खिलाफत कॉन्फ्रेंस, पहले पूरे पेज को ओपन कर लेते हैं, उसके बाद पेन लेते हैं। दोस्तों खिलाफत कॉन्फ्रेंस की बात करें तो ध्यान रखिएगा, खिलाफत आंदोलन की शुरुआत अपने आप ही नहीं हुई थी, बल्कि उसके लिए पहले खिलाफत कॉन्फ्रेंस का निर्माण किया गया। कहां पर किया गया था? तो 1919 में दोस्तों एक मुस्लिम लीग का अधिवेशन हुआ। 1919 में मुस्लिम लीग का अधिवेशन हुआ था। उसी अधिवेशन में दो प्रमुख भाई थे जिनका नाम था मोहम्मद मोहम्मद अली और शौकत अली। दो भाई जो कि पत्रकार थे, इनके द्वारा ही जो है खिलाफत कॉन्फ्रेंस का निर्माण किया गया था। कहां पर किया गया था बस इतना याद रखना आपको कि 1919 के मुस्लिम लीग के अधिवेशन में ही जो है इस कॉन्फ्रेंस का निर्माण किया गया था। दरअसल जो आप तस्वीर में देख रहे हैं यही है मोहम्मद अली और शौकत अली। ये जो दोनों भाई थे दोनों ही पत्रकार हुआ करते थे और दोनों का ही उस समय इतना दबदबा था कि जैसे ही विश्व युद्ध प्रारंभ होने वाला था तो ब्रिटिश सरकार ने इनको नजरबंद कर दिया था और इनके जैसे अन्य जो पत्रकार थे या जिनका दबदबा कायम था उस समय, उन लोगों को भी किसी को जेल में डाल दिया तो किसी को नजरबंद कर दिया था। युद्ध समाप्त होने के बाद में जैसे ही इनको रिहा किया गया वैसे ही तुरंत ये एक्शन में आ गए और आंदोलन के लिए तैयार हो गए। 1919 में लीग का अधिवेशन हुआ, उसी में जो है जो कि 1919 में लीग का अधिवेशन हुआ, उसी में इन्होंने ये निर्णय ले लिया था इस कॉन्फ्रेंस का निर्माण करने का। 1920 में फिर से मुस्लिम लीग का अधिवेशन होता है। 1920 में मुस्लिम लीग का अधिवेशन होता है कहां पर? दिल्ली में। इस अधिवेशन में महात्मा गांधी और मदन मोहन मालवीय ने भी हिस्सा लिया। और मुख्य प्रमुख बात की अगर बात करें, प्रमुख मुख्य बात इसमें यह थी कि इस 1920 के दिल्ली अधिवेशन में महात्मा गांधी को अध्यक्ष बनाया गया था। महात्मा गांधी को अध्यक्ष बनाया गया था। इस प्रकार कांग्रेस ने खिलाफत आंदोलन का पूरी तरह समर्थन किया था। कुल मिलाकर के गांधी जी चाहते थे कि असहयोग आंदोलन जो उस समय चल रहा था वो असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन दोनों मिलकर के एग्जीक्यूट किए जाए, दोनों मिलकर के साथ चले, ताकि ब्रिटिश सरकार को जो है अपनी मांगों को पूरा करने के लिए उनको मजबूर किया जा सके। तो इस प्रकार से खिलाफत कॉन्फ्रेंस का निर्माण हुआ मुस्लिम लीग के अधिवेशन के माध्यम से 1919 में। क्लियर है किसने किया था? याद रखिएगा, मोहम्मद अली और शौकत अली, दो पत्रकार भाइयों ने। बात समझ आई? और ये उस कॉन्फ्रेंस के निर्माण वाली जो लीग का अधिवेशन था, इसके जस्ट तुरंत अगले साल वाले जो अधिवेशन हुआ लीग का, उसमें गांधी जी को अध्यक्ष बनाया गया था। कांग्रेस की तरफ से महात्मा गांधी और मदन मोहन मालवीय ने जो है खिलाफत कॉन्फ्रेंस में या लीग के अधिवेशन में भाग लिया था, जिसमें महात्मा गांधी को अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। क्लियर है? आइए जरा अब हम बात करते हैं खिलाफत आंदोलन के बारे में। ये इंग्लिश कंटेंट है, जो भी इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो यहां से रिवीजन लगा सकते हैं अपना। फिलहाल हिंदी में समझ लीजिए, इंग्लिश में बाद में आप रिवीजन लगा लीजिएगा। खिलाफत आंदोलन की अगर दोस्तों बात करें, खिलाफत आंदोलन की अगर बात करें तो 1920 में 1920 में मित्र राष्ट्रों के द्वारा एक संधि हुई जिसे सेब्रेस की संधि के नाम से जाना जाता है। कौन सी? सेब्रेस की संधि के नाम से। इस संधि के माध्यम से तुर्की साम्राज्य को समाप्त कर दिया। तुर्की साम्राज्य को समाप्त करना मतलब कि जो अरब देश थे, जिन्हें हम आज खाड़ी देशों के नाम से जानते हैं, उन सभी अरब देशों पर तुर्की का साम्राज्य चलता था। और तुर्की का साम्राज्य कौन हैंडल करता था? तो तुर्की का सुल्तान, जिसे खलीफा का पद प्राप्त था। तो जैसे ही सेब्रेस की संधि होती है, तुर्की का साम्राज्य समाप्त कर दिया जाता है, अर्थात कि सुल्तान का खलीफा का जो पद था वो समाप्त कर दिया जाता है। और ये तुर्की का जो अधिकांश हिस्सा था ये मित्र राष्ट्रों के द्वारा, जैसे कुछ भाग इंग्लैंड ने रख लिया, कुछ फ्रांस ने रख लिया और कुछ अन्य मित्र राष्ट्रों में बांट दिया गया। तो इस कारण से क्या हुआ कि भारतीय मुसलमानों की दृष्टि में ये एक बड़ा विश्वासघात था। क्यों? क्योंकि युद्ध से पहले ब्रिटिश सरकार ने मुसलमानों को, भारतीय मुसलमानों को विश्वास दिलाया था कि युद्ध के बाद में खलीफा का पद जो है यथावत रखा जाएगा, उसे समाप्त नहीं किया जाएगा, लेकिन इसके विपरीत किया, खलीफा का पद समाप्त कर दिया। गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन को मुस्लिम जनता के लिए जन्म मरण का प्रश्न बताया और इसके लिए हिंदू मुस्लिम एकता का आह्वान किया। अर्थात कि गांधी जी चाहते थे कि इस आंदोलन में मुसलमानों के साथ साथ भारतीय हिंदू भी सक्रिय रूप से भूमिका निभाए। खिलाफत आंदोलन के साथ असहयोग आंदोलन को चलाने का गांधी जी का ही निर्णय था, उन्होंने ही निर्णय लिया। खिलाफत आंदोलन चूंकि एक सांप्रदायिक आंदोलन था, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ध्यान से सुनते चलिएगा, अपने आप सब कुछ समझ आएगा दोस्तों। देखिए, आंदोलन सर्वव्यापी होता है, राष्ट्रीय होता है, याद रखिएगा, सर्वव्यापी या राष्ट्रीय आंदोलन होते हैं, लेकिन खिलाफत आंदोलन राष्ट्रीय आंदोलन ना होते हुए बल्कि एक सांप्रदायिक आंदोलन था। सांप्रदायिक आंदोलन क्यों था? क्योंकि ये एक विशेष धर्म की मांगों को लेकर के ये आंदोलन चलाया जा रहा था, इसलिए यह आंदोलन सांप्रदायिक आंदोलन था। इस सांप्रदायिक आंदोलन से भारत को लाभ की जगह हानि होने की ज्यादा संभावना थी। इसके बावजूद गांधी जी इसमें जो है बढ़ चढ़ करके भाग ले रहे थे। आंदोलन से क्या होता कि इस सांप्रदायिक आंदोलन से राष्ट्रीयता के स्थान पर सांप्रदायिकता की वृद्धि हो सकती थी। गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन को हिंदू मुस्लिम एकता का स्वर्ण अवसर मान करके ही उसका सहयोग या समर्थन किया था। क्लियर है? तो खिलाफत आंदोलन दैट मीन्स की पूरी तरह से ब्रिटिश सरकार के विरोध में एक अच्छा खासा आंदोलन प्रारंभ करने का इरादा था। और ये आंदोलन क्यों? क्योंकि तुर्की साम्राज्य को जो समाप्त कर दिया गया था 1920 में, उसके एवज में ही जो है ये आंदोलन प्रारंभ किया गया था। इसके बाद में अगर हम बात करें इसकी डिमांड क्या रही है खिलाफत आंदोलन की, khilafat movement की डिमांड क्या क्या थी, तो डिमांड प्रमुख रूप से तीन मांगे थी। उन तीन मांगों में थे, सबसे पहले तो था कि तुर्की सुल्तान का जो खलीफा का पद है वो यथावत रखा जाए, जो पहले था वैसा ही रखा जाए। लेक्चर को पूरा सुनिएगा, अभी बहुत कुछ ट्विस्ट बाकी है इस लेक्चर में, याद रखिएगा, क्योंकि अगर लेक्चर बीच में छोड़ा ना, याद रखिएगा दोस्तों, टॉपिक को बीच में छोड़ना सबसे बड़ी बेवकूफी होती है, इसलिए ये गलती आप लोग ना करें कृपया करके। या तो लेक्चर स्टार्ट ना करें, कर दे तो फिर एंड तक पूरा टॉपिक कंप्लीट करें उसके बाद, क्योंकि एक बार लेक्चर कंप्लीट हो गया ना तो आपका एक, एक टॉपिक पूरी तरह कंप्लीट हो जाएगा। चलिए, तुर्की सुल्तान का जो खलीफा का पद था उसे यथावत रखा जाए, समाप्त नहीं किया जाए। दूसरी मांग थी कि जजीरतुल जो अरब का एक देश है, जहां की इस्लाम धर्म का केंद्र बिंदु माना जाता है, उसे उसे जो है मुस्लिम शासन के अंतर्गत या कंट्रोल में रखा जाए।
बात समझ आई? और तीसरी जो डिमांड थी वो थी खलीफा मुस्लिम जो तीर्थ स्थान है उनकी रक्षा करना। ये तीन प्रमुख डिमांड थी किसकी? खिलाफत आंदोलन की। अब तीनों डिमांड को आप ध्यान से अगर देखेंगे तो तीनों ही डिमांड इस्लाम धर्म की प्रमुख मांगों के रूप में थी और इसीलिए इस आंदोलन को सांप्रदायिक आंदोलन कहा जाता है। क्लियर है? तो इन मांगों को पूरा करने के लिए इस आंदोलन के प्रमुख रूप से तीन चरण जो है अपनाए गए। तीन चरणों में इस आंदोलन को चलाया गया। सुनिएगा, तीन चरण। पहला चरण मतलब चरण दैट मीन्स स्टेप. तीन स्टेप में यह आंदोलन चला। पहली स्टेप शुरुआत में, कब से? दोनों भाई मौलाना मोहम्मद अली और मौलाना शौकत अली ने 1919 में एक घोषणा की। उन्होंने घोषणा की कि देखिए उससे पहले जो है ना, उससे पहले भारतीय मुसलमान रोलेट एक्ट के विरोध में नहीं थे, बल्कि रोलेट एक्ट का समर्थन कर रहे थे। लेकिन मोहम्मद अली और मोहम्मद शौकत अली के घोषणा के बाद में 1919 में इनकी घोषणा के बाद भारतीय मुसलमानों का एक जो समूह था वो अब रोलेट एक्ट के विरोध में आ चुका था, मतलब कांग्रेस के साथ आ चुका था। तो उन्होंने घोषणा की, दैट मीन्स कि मोहम्मद अली और शौकत अली ने घोषणा की 1919 में, दिसंबर 1919 में, कि जो भारतीय मुसलमान हैं वो रोलेट एक्ट के विरोध में जो आंदोलन चल रहा है उसमें भाग लेंगे और दोनों आंदोलनों को शामिल कर दिया जाएगा, दोनों आंदोलनों को साथ में चलाया जाएगा अर्थात मिलाया जाएगा। हिंदू मुस्लिम का साथ देंगे और मुस्लिम हिंदुओं का साथ देंगे, दैट मीन्स कि रोलेट एक्ट के विरोध में आंदोलन करेंगे। सारे देश में 17 अक्टूबर को खिलाफत दिवस मनाया गया। ये था इसका पहला चरण, ये था इसका पहला चरण। दूसरे चरण की सेकंड स्टेप की अगर हम बात करें तो दूसरा चरण था इसका दिसंबर 1919 से मई 1920 तक का, ठीक है, ये इसका दूसरा चरण माना जाता है, मई 1920 तक का। क्या हुआ इसमें भाई, 1920 तक आते आते ये आंदोलन बहुत ज्यादा व्यापक हो चुका था, क्योंकि आपको याद हो तो 1920 में ही खलीफा का पद रद्द कर दिया गया था, समाप्त कर दिया गया था। तो जैसे ही खलीफा का पद छीना गया ब्रिटिश सरकार के द्वारा, वैसे ही खिलाफत आंदोलन और ज्यादा उग्र होने लगा। तो पूरे देश में ये आंदोलन बहुत व्यापक हो गया, बहुत व्यापक हुआ, कई जगह प्रदर्शन होने लगे, कई बड़ी-बड़ी सभाएं होने लगी। मुसलमानों ने अरब प्रदेशों से अंग्रेजी सेना हटाने की मांग की। उन्होंने कहा कि मित्र राष्ट्रों की और ब्रिटिश की ब्रिटिश की जो सेना लगी हुई है अरब देशों में, उन सेना को हटा लिया जाए। और 1920 को गांधी जी ने एक कार्यक्रम प्रस्तुत किया। ये एक बड़ा मुद्दा है कि गांधी जी ने 7 मार्च 1920 को एक कार्यक्रम प्रस्तुत किया। मतलब ये हुआ कि इससे पहले इससे पहले खिलाफत आंदोलन के पास में कोई ऐसी योजना नहीं थी, मतलब कोई कार्यक्रम नहीं था कि आगे हम क्या करेंगे, है ना। क्योंकि जब भी कोई आंदोलन होता है तो पहले एक खाका तैयार होता है, दैट मीन्स कि एक योजना तैयार तैयार की जाती है, उस योजना के अनुसार ही कार्य किया जाता है। लेकिन खिलाफत आंदोलन को लेकर के ऐसी कोई योजना, ऐसा कोई कार्यक्रम नहीं था। इसी कारण से फिर आगे चल करके 7 मार्च 1920 को जब गांधी जी ने दिल्ली के लीग अधिवेशन में अध्यक्षता का पद अध्यक्ष का पद निभाया, उसके बाद ही गांधी जी ने इसी लीग के अधिवेशन में खिलाफत आंदोलन का कार्यक्रम प्रस्तुत किया, जिसमें उन्होंने कहा कि इसका जो है 19 मार्च को खिलाफत दिवस मनाया जाएगा, लेकिन अहिंसात्मक तरीके से, क्योंकि गांधी जी का प्रमुख हथियार था अहिंसा, ठीक है ना। तो अहिंसात्मक तरीके से ही 19 मार्च को खिलाफत दिवस मनाया गया और इसके बाद में ब्रिटिश सरकार से असहयोग करना था। ये कंप्लीट एक योजना उन्होंने बना करके खिलाफत आंदोलन को, खिलाफत आंदोलन के कार्यकर्ताओं को सौंप दी। क्लियर है। इसके बाद में आता है तीसरा चरण। अब इस तीसरे चरण तक असहयोग आंदोलन पूरी तरह समाप्त हो जाता है, बंद हो जाता है। कैसे, सुनिएगा। देखिए स्टेप बाय स्टेप जानकारी मिलेगी आपको, इसकी कंप्लीट जानकारी दूंगा मैं आप लोगों को। खिलाफत आंदोलन का जो तीसरा चरण था वो मई 1920 से अगस्त 1920 तक का रहा। अगस्त 1920 के आगे क्यों नहीं चला, तो भाई उसका भी कारण है, जरा सुनिए। इस काल में खिलाफत आंदोलन असहयोग आंदोलन का एक भाग बन चुका था, ठीक है। अब तक खिलाफत आंदोलन जो है असहयोग आंदोलन के साथ ही चल रहा था। जब तुर्की में 1922 में मुस्तफा मुस्तफा कमाल पाशा ने खलीफा का पद समाप्त किया, वैसे ही खिलाफत आंदोलन भी समाप्त हो गया। क्यों किया था, कई सारे कारण थे, आगे डिस्कस करने वाले। 1922 में मुस्तफा कमाल पाशा ने खलीफा का पद समाप्त किया। अब चूंकि खिलाफत आंदोलन जो है खलीफा के पद को बचाने के लिए ही तो किया जा रहा था, लेकिन जब ये पद ही नहीं रहा तो आंदोलन का तो जो है हम सोच भी, आंदोलन तो स्वभावता ही है ना, समाप्त तो हो जाना था, सो समाप्त हो गया, ठीक है। इसके कई कारण थे, आगे डिस्कस करने को मिलेंगे, आप करेंगे, ठीक है। इसके बाद में हम बात करते हैं कि महात्मा गांधी और खिलाफत आंदोलन। दोस्तों अब इसको थोड़ा सा ध्यान से आप लोग सुनिएगा। एक तरह से इस पूरे टॉपिक की भूमिका आप लोग इसको कह सकते हैं, भूमिका, ठीक है। इस वाली स्लाइड को, ये पूरे टॉपिक की भूमिका है, दो स्लाइड में आपको देने वाला हूं। इसमें गांधी जी पर एक आरोप लगाया जाता है कि उन्होंने खिलाफत आंदोलन जैसे सांप्रदायिक आंदोलन का साथ देकर के उन्होंने असहयोग आंदोलन को कमजोर बना दिया था। लेकिन आरोप लगाने वाले मुट्ठी भर लोग होते हैं, लेकिन वास्तविक रूप से किस नजरिए से, किस दृष्टिकोण से गांधी जी ने ये कार्य किया था, उनका ये दृष्टिकोण समझना भी हमारे लिए बहुत जरूरी हो जाता है। तभी कहीं जाकर के हम जो है दोनों पक्षों पर डिस्कस कर सकते हैं, है ना। उसकी आलोचना के साथ साथ उस पूरे तथ्य को हम भली भांति समझ सकते हैं। गांधी जी का चूंकि जो दृष्टिकोण था वो था हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित करना।
सबसे प्रमुख मुद्दा था उनका। खिलाफत का समर्थन करके वह मुसलमानों को असहयोग आंदोलन की ओर लाना चाहते थे और इसीलिए संकट के समय में उन्होंने मुसलमानों का साथ देना उचित समझा और उन्होंने अनुभव करवाया मुस्लिम, भारतीय मुस्लिमों को कि हिंदू उनके साथ में। 24 नवंबर 1919 को उन्होंने आह्वान किया आह्वान किया कि 23 करोड़ जो हिंदू है वो 7 करोड़ मुस्लिम भाइयों की सहायता करे, सहायता करने के लिए आगे बढ़े। 19 जनवरी 1920 को एक मुस्लिम शिष्टमंडल खिलाफत आंदोलन या मुस्लिम लीग की तरफ से एक मुस्लिम शिष्टमंडल जो भारत में वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे उनसे मिलने के लिए पहुंचा, लेकिन वो असफल रहा। उसके बाद गांधी जी ने मुस्लिम लीग को एक सलाह दी कि आप अपना एक शिष्टमंडल जो है इंग्लैंड भेजिए, इंग्लैंड की संसद में वो बात करेंगे। लेकिन चूंकि भेजा भी एक शिष्टमंडल इंग्लैंड भी गया, लेकिन वो भी असफल होकर के ही भारत लौटे। उसके पीछे कई सारे रीजन बताए जाते हैं कि खिलाफत आंदोलन की जो भूमिका, जो दृढ़ भूमिका थी, जड़ें थी ना, वो भारत में ही मानी जाती है। बल्कि अन्य जो अरब देश थे उनमें इस आंदोलन का उपहास उड़ाया जाता था। क्यों उपहास उड़ाया जाता था ये भी आगे मैं आपको बताने वाला हूं। हिंदू मुस्लिम एकता के अलावा गांधी जी का और भी कुछ दृष्टिकोण था। गांधी जी समझते थे कि मुसलमानों का पक्ष जो है न्याय संगत है। एक नैतिक दृष्टि से भी अगर देखा जाए तो उनका दृष्टिकोण उचित ही समझा जा सकता है। गांधी जी का कहना था कि यह ठीक मेरी नैतिक जिम्मेदारी की भावना है जिसने मुझे खिलाफत के प्रश्न को हाथ में लेने तथा मुसलमानों के सुख दुख में उनका साथ देने के लिए प्रेरित किया है। और ये बात बिल्कुल सही है कि मैं हिंदू मुस्लिम एकता में सहायता दे रहा हूं और उसे प्रोत्साहित कर रहा हूं। ये गांधी जी का कथन था, जो कि हमें ये दिखाता है कि नैतिक भावना से नैतिक, अब चूंकि उस समय में भारत के सर्वे सर्वा गांधी जी ही हुआ करते थे, संपूर्ण भारतीय जनता गांधी जी के सामने नतमस्तक थी, गांधी जी के साथ खड़ी हुई थी, संपूर्ण देश गांधी जी के साथ खड़ा हुआ था। तो इस नैतिक जिम्मेदारी जो है गांधी जी को यह एहसास दिलाती थी कि वो किसी एक वर्ग को छोड़े नहीं बल्कि उसको भी साथ लेकर के चले, और वही कार्य उन्होंने इस समर्थन के माध्यम से किया था। अब सबसे बड़ी बात, एक अन्य एक प्रश्न उठता है, एक प्रश्न उठता है कि जो खिलाफत आंदोलन है इसमें एक विरोधाभास की बात की जाती है। विरोधाभास, कुछ लोग कहते हैं कि जो खिलाफत आंदोलन है ये प्रश्न तो था तुर्की साम्राज्य मतलब अरब देशों का, लेकिन इसकी सबसे ज्यादा आग जो जली वो भारत में जली।
है ना, कि पद था, खलीफा का पद कहाँ का था? अरब प्रदेश, अरब देशों में, तुर्की का, ठीक है। लेकिन उस पद को अरब के जो देश थे, कई देश थे, वो उसको समाप्त करना चाहते थे, जबकि भारतीय मुसलमान उसको बचाना चाहते थे। ऐसा क्यों? यही सबसे बड़ा विरोधाभास था। अगर खिलाफत आंदोलन की मांगे सर्वथा सही होती तो मुस्लिम देश उनका विरोध क्यों करते, अन्य मुस्लिम देश विरोध क्यों करते? जरा आइए समझते हैं। देखिए, इसमें सबसे बड़ा बड़ा जो विरोधाभास था वो ये था कि तुर्की राज्य में बड़ी संख्या में अरबों की संख्या थी जो कि मुस्लिम थे। तुर्की राज्य में कौन थे? मुस्लिम थे। लेकिन तुर्क जो है ना, वो दासता से मुक्त होना चाहते थे। मतलब अरब के जो देश थे, अरब के जो देश थे, वो तुर्क की दासता से, गुलामी से आजाद होना चाहते थे। किसकी गुलामी से? खलीफा की गुलामी से। खिलाफत की रक्षा का अर्थ था अरब देशों को तुर्की की गुलामी में रखना। ध्यान दीजिएगा, खिलाफत का, खिलाफत आंदोलन का साथ देने का क्या मतलब था कि अगर अरब देश खिलाफत आंदोलन का साथ देते, समर्थन करते, तो इसका मतलब यह था कि अरब देश जो है आजीवन तुर्की की गुलामी में ही रहेंगे। तो सबसे बड़ी आपत्ति यह थी कि खलीफा की मध्यकालीन अवधारणा को, मध्यकालीन अवधारणा याद रखिए, मध्यकालीन अवधारणा को तुर्क या अरब कोई भी स्वीकार करने को तैयार नहीं था। तुर्क की जनता भी और अरब देश भी, कोई भी इस बात को स्वीकार करने को तैयार नहीं थे। अतः भारत के मुसलमानों में यह आंदोलन जो है मध्यकालीन संकीर्णता पर आधारित था, जिसका मध्य पूर्व के मुस्लिमों में उपहास किया जाता। तो इस तरह से हम इस आंदोलन के माध्यम से इतना आवश्यक रूप से समझ सकते हैं कि ये आंदोलन जो है एक वास्तविक रूप से मध्यकालीन संकीर्णता के विचारों पर ही आधारित था। जिन लोगों में मध्यकालीन संकीर्णता के व्याप्त थी, उन्हीं लोगों ने जो है इस आंदोलन को हवा दी। ठीक है, वो चाहते थे कि तुर्की में खलीफा का पद सर्वथा बना रहे। हालांकि धार्मिक दृष्टिकोण से इस मामले में तो हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन जो हमारे सामने तथ्य है उसके माध्यम से हम ये कह सकते हैं कि यदि यदि जिस क्षेत्र में, जिस राज्य में, जिस राज्य में वह पद है और उसी राज्य की जनता उसको बचाना नहीं चाहती, उस वो राज्य की जनता स्वयं उससे आजाद होना चाहती थी, तो फिर अन्य देश, कोई अन्य एक देश की जनता उसे बचाने का प्रयास क्यों करे। हालांकि ये आंदोलन इसी के साथ में समाप्त हो जाता है और ये तीन चरण जो हमने इससे पहले डिस्कस किए थे उन्हीं के साथ ये आंदोलन समाप्त होता है। गांधी जी का दृष्टिकोण सिर्फ इतना ही रहा था कि किसी भी प्रकार से हिंदू मुस्लिम एकता को बढ़ावा दिया जाए। और गांधी जी की नजर में या गांधी जी के दृष्टिकोण में खिलाफत असहयोग आंदोलन के समय में खिलाफत आंदोलन का प्रारंभ होना उनके लिए एक स्वर्णिम अवसर था कि दोनों आंदोलन को यदि हम साथ मिलाकर चलते हैं तो हिंदू मुस्लिम एकता को भारत में स्थापित कर सकते हैं, जिससे कि हम दोनों को लेकर के ब्रिटिश सरकार पे उचित प्रकार से दबाव बना पाएंगे। क्लियर है? इसी के साथ में दोस्तों हमारा आज का सेशन कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूं ये सेशन पूरी तरह से, मतलब खिलाफत आंदोलन का कंटेंट या टॉपिक जो है पूरी तरह आप लोगों को समझ आया होगा। आज हमने कई बार एक शब्द प्रोनाउंस किया असहयोग आंदोलन, तो वो असहयोग आंदोलन क्या है उस पर हम चर्चा करेंगे कल वाले सेशन में। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पर हम कल वाले सेशन में, जो कि हमारा लेक्चर नंबर 39 होने जा रहा है। क्लियर है? मैंने कई समय पहले भी बता दिया था आप लोगों को कि इस सब्जेक्ट में जो हमारे लेक्चर होंगे, ये मान लीजिए कि लगभग लगभग 45 लेक्चर समथिंग होने वाले हैं। 39वें लेक्चर में हम बात करेंगे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट पर। ओके फ्रेंड्स, मिलेंगे अगले सेशन में। जाने से पहले मैं आप लोगों को फिर से याद दिला दूं कि यदि आप लोगों को सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक करे बिना सेशन को बंद ना करें, ठीक है ना। लाइक करे बिना सेशन को बंद ना करें। और चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर ले ताकि आप लोगों को डेली अपडेट या डेली सेशन मेरे आप लोगों को आसानी से प्राप्त हो सके। इन सब के अलावा डिस्क्रिप्शन में मैंने व्हाट्सअप चैनल की लिंक छोड़ रखी है, जिसे ज्वाइन यदि आप कर लेते हो तो डेली क्लासेस आपको चैनल पर, व्हाट्सअप चैनल पर ही मिल जाया करेगी। जी हाँ, व्हाट्सअप पर, आपके नॉर्मल व्हाट्सअप पर ही मिल जाया करेगी। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है। बाकी सभी लिंक आपको लगभग डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो डिस्क्रिप्शन को जरूर विजिट करें। मिलेंगे अगले सेशन में, बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.